तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत लगातार अपने हथियारों को लेकर एक के बाद एक सफलताएं हासिल करते जा रहा है और इन सफलताओं को रोकने का क्षमता ना भारत के दुश्मन देशों के पास है और ना ही दोस्त देशों के पास है। भारत के ऐसे मिसाइलों के सफलता से कई सारे देश इसीलिए भी परेशान है क्योंकि इससे उन देशों के बना बनाया डिफेंस मार्केट भारत के हाथ में आ जाएगा और इन्हीं कारणों के वजह से लगातार कई सारे देशों के द्वारा भारत के हथियारों को लेकर प्रोपेगंडा किया जाता है। और दोस्तों, इन देशों में पाकिस्तान, चाइना जैसे देश सबसे आगे है और हाल ही में ही भारत के आकाश जैसे सफल मिसाइलों को लेकर भी इसी तरीके का एक फॉल्स प्रोपेगंडा किया गया, जिसका पर्दाफाश भारत की तरफ से कर दिया गया है। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक कुछ ही समय पहले भारत के जो Vayu Shakti exercise था उस दरमियान भारत के आकाश मिसाइलों को लेकर कई तरीके के मिस इन्फॉर्मेशन फैलाया गया, लेकिन इसके बावजूद भी भारत की तरफ से आकाश missile के सफलता का एक सबूत देते हुए ये साफ कर दिया गया Vayu Shakti exercise में किस तरीके से Akash missile सफलतापूर्वक आसमान में ड्रोनों को engage किया है। दोस्तों, भारत के जो Vayu Shakti exercise आयोजित हुआ था उस दरमियान आकाश मिसाइलों को लेकर कई तरीके के फॉल्स इंफॉर्मेशन, मिस इंफॉर्मेशन और झूठे खबर फैलाया गया। और दोस्तों, ऐसे ही खबरों में दावा किया गया कि असल में जो Akash missile है वो इस एक्सरसाइज के दरमियान ड्रोनों को हवा में engage नहीं कर सका। पर दोस्तों, उसके बाद संपूर्ण प्रूफ के साथ ये साफ कर दिया गया है कि किस तरीके से Akash missile ने challenging टारगेटों को या फिर कहे तो ड्रोनों को हवा में मार गिराया है। बेसिकली दोस्तों, आकाश मिसाइलों को लेकर इस तरीके का प्रोपेगंडा या इस तरीके का जो मिस इन्फॉर्मेशन है ये इसलिए फैलाया जा रहा है क्योंकि हाल फिलहाल के दिनों में आकाश मिसाइलों का जो डिमांड है वो एक्सपोर्ट मार्केट में कई गुना बढ़ा है और कई सारे देश जहां पे आकाश मिसाइलों को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है तो वहीं पे armenia के द्वारा और सूडान के द्वारा भी इन मिसाइलों को भारत से खरीदा गया है। और रिपोर्ट के मुताबिक कई सारे और भी देश ऐसे हैं जो कि भारत के साथ इन मिसाइलों को लेकर फाइनल स्टेज में नेगोशिएशन कर रहा है और जल्द ही इन मिसाइलों को लेकर भारत को एक के बाद एक बड़ा ऑर्डर मिलेगा। और दोस्तों, इस दरमियान भारत के इन मिसाइलों के सफलताओं को धूमिल करने के लिए ऐसे प्रोपेगंडा या फिर कहे तो झूठे खबरों को लगातार फैलाया जा रहा है। और दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि आकाश मिसाइलों ने हाल ही में ही एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था, जब एक ही मिसाइल यूनिट के द्वारा चार मिसाइलों का इस्तेमाल करके चार अलग अलग टारगेटों को हवा में मार गिराया गया था। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Vayu Shakti exercise के दरमियान भी ऐसे ही एक challenging target को Akash missile के लिए सेट किया गया था ताकि ये जाना जा सके कि Akash missile इस तरीके के चैलेंजेस को न्यूट्रलाइज कर सकता है कि नहीं। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इस एक्सरसाइज के दरमियान Akash missile को जो target को निशाना बनाना था उसके लिए कम से कम एंगेजमेंट टाइम रखा गया था या फिर कहे तो कम से कम reaction टाइम रखा गया था और दूसरी तरफ target को काफी अधिक स्टेल्थी रखा गया था जिससे कि इसे डिटेक्ट कर पाना काफी मुश्किल हो। और दोस्तों, इतने challenging target होने के बावजूद भी इस target को पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ आकाश मिसाइलों के द्वारा इस एक्सरसाइज के दरमियान हिट किया गया, जो कि दर्शाता है कि Akash missile असल में कितने कैपेबल missile है। अब दोस्तों, इस एक्सरसाइज के दरमियान Akash missile ने जो target को हिट किया है वो टोटल चार अलग अलग स्टेप में हिट किया है, जिनमें सबसे पहला है मिसाइलों का लॉन्च। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो मैन्यूवरेबल लो राडार क्रॉस सेक्शन वाले drone target था, उसे डिटेक्ट करने के तुरंत बाद ही मिसाइलों को लॉन्च किया गया और उसके बाद missile ने अपने सेकेंड फ़ेज़ मतलब radar Lock प्रोसेस को स्टार्ट किया। बेसिकली दोस्तों, radar Lock प्रोसेस के साथ missile लगातार इस target को ट्रैक करता रहा ताकि target के मैन्यूवरेबिलिटी के साथ missile अपने मैन्यूवरेबिलिटी को मैच करते हुए target को हिट कर सके। फिर तीसरा प्रोसेस मतलब target के नज़दीक जाने के बाद वॉरहेड का डेटोनेशन। रिपोर्ट के मुताबिक इसमें जो Radio Proximity Fuse है, उसका इस्तेमाल करते हुए missile के सबसे करीब जाके ये जो वॉरहेड है वो अपने आप को डेटोनेट कर लिया। और दोस्तों, चौथा और आखिरी फ़ेज़ है इंपैक्ट। दोस्तों, छोटे साइज़ के इस drone के नज़दीक में जाने के बाद जब इसके जो वॉरहेड था वो डेटोनेट हुआ तो वॉरहेड के साथ जो अलग अलग टाइप के shrapnel इस्तेमाल होता है वो जाके target को इंपैक्ट किया और target को मध्य हवा में ही तबाह कर दिया। हालाँकि दोस्तों, इतने बेहतरीन परफॉर्मेंस और इतने बेहतरीन तरीके से एक काफ़ी कठिन target को हिट करने के बावजूद Vayu Shakti exercise के दरमियान कई सारे ऑनलाइन पोर्टल और कई सारे सोशल मीडिया अकाउंट के द्वारा लगातार Akash missile को लेकर प्रोपेगेंडा फैलाया गया और ये दावा किया गया कि missile target को हिट नहीं कर सका और इसे साबित करने के लिए कई तरीके के झूठे तथ्य भी देने का प्रयास किया गया, लेकिन जब missile के असलियत के बारे में जानकारी आया तो ये सभी तरीके के जो तथ्य था वो खाली फेल ही नहीं हुआ, बल्कि इस तरीके के जो प्रोपेगेंडा था वो भी एक तरीके से ध्वस्त हो गया। और दोस्तों, ऐसे प्रोपेगेंडा फैलाने के पीछे असल मकसद था Akash missile को नीचा दिखाना, ताकि भारत के आकाश मिसाइलों को जो लगातार सफलता मिल रहा है उसे नीचे दिखाते हुए Akash missile के एक्सपोर्ट को कम से कम किया जा सके। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे आकाश मिसाइलों को लेके इस तरीके का खतरनाक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ़ पाकिस्तान के द्वारा भारत के अंदर अपने प्रोपेगेंडा मशीनरी को और मज़बूत करने के लिए और आतंकियों को मदद करने के लिए और एक दूसरा चाल चलना शुरू कर दिया गया है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान बॉर्डर के नज़दीक अपने टेलीकम्युनिकेशन टावर को और स्ट्रॉन्ग कर रहा है ताकि इसके जो रेंज है वो भारत के काफ़ी अंदर तक हो, जिससे कि पाकिस्तान अपने टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क के द्वारा भारत के अंदर पाकिस्तान प्रस्त आतंकवादियों को और बॉर्डर क्रॉस करके भारत के अंदर घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों को मदद कर सके। दोस्तों, अधिकारियों की तरफ़ से खुलासा किया गया है कि पाकिस्तान के द्वारा पिछले कुछ समय के अंदर लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल के नज़दीक पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में टेलीकम्युनिकेशन टावरों की संख्या को काफ़ी गुना बढ़ाया गया है, जिसके असल मकसद है घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों को कम्युनिकेशन के थ्रू मदद करना। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि ऐसे घुसपैठियों के द्वारा हाईली एनक्रिप्टेड वाईएसएमएस प्रोसेस का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि एक ऐसा टेक्नोलॉजी है जिसके सहारे कम्युनिकेशन के लिए रेडियो सेट और स्मार्टफोन्स को मर्ज किया जा सकता है। और अधिकारियों के तरफ़ से हाल ही में ऐसे कुछ पैटर्न और इन्फिल्ट्रेशन को स्टडी करते हुए ये भी देखा गया है कि ऐसे आतंकियों के तरफ़ से पीर पंजाल रेंज जो कि जम्मू रीजन में है, वहाँ पे पर्टिकुलरली ऐसे कम्युनिकेशन मीन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है और हाल फ़िलहाल के समय में ऐसे क्षेत्र में कुछ आतंकी गतिविधियों में भी बढ़ोतरी हुआ है। और दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि पीओके में जो टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क के टावरों को मजबूत किया जा रहा है और संख्या को बढ़ाया जा रहा है, उसके पीछे आईएसआई का एक बहुत बड़ा साजिश शामिल है और इस काम को स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन मतलब एससीओ के तरफ से अंजाम दिया जा रहा है और इसका जो जिम्मेदारी है वो पाकिस्तानी आर्मी के मेजर जनरल उमर अहमद शाह को दिया गया है। अब दोस्तों, पाकिस्तान के तरफ से बॉर्डर के नजदीक इस तरीके के टेलीकम्युनिकेशन टावर को बना के जो आतंकियों को मदद किया जा रहा है वो असल में यूनाइटेड नेशन के इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के आर्टिकल 45 का संपूर्ण उल्लंघन है। दोस्तों, ये जो आर्टिकल 45 है ये इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के द्वारा बनाया गया है, जो कि 193 मेंबर वाले एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसके तहत कई तरीके के सिग्नल आइडेंटिफिकेशन, टेलीकम्युनिकेशन और सेलुलर एक्टिविटीज को मैनेज किया जाता है और उसके ऊपर नियमों को बनाया जाता है। अब दोस्तों, इस आर्टिकल के मुताबिक बॉर्डर के नजदीक इस तरीके का कोई भी अननेचुरल सिग्नल या फिर मिसलीडिंग सिग्नल या फिर कम्युनिकेशन सिग्नल को एस्टेब्लिश नहीं किया जा सकता है जो कि दूसरे देश के काफी अंदर तक जा सके। अब दोस्तों, इससे एक तरीके से पाकिस्तान तो नियमों का उल्लंघन कर ही रहा है, साथ में भारत के इंटेलिजेंस एजेंसीज को चकमा देने के लिए भारत के अंदर आतंकवादियों को पाकिस्तान के सिग्नल इस्तेमाल करने पे भी मदद कर रहा है। बेसिकली दोस्तों, भारत के अंदर जब आतंकवादी बहुत अंदर तक आ जाते हैं तो उन्हें कम्युनिकेशन के लिए भारत के सिग्नल्स का इस्तेमाल करना पड़ता है और दोस्तों ऐसे में डिटेक्ट होने का संभावना अधिक होता है क्योंकि ये जो भारत के सिग्नल है ये भारत के अधीन होता है, लेकिन बॉर्डर के नजदीक अगर पाकिस्तान के सिग्नल काफी अंदर तक आता है तो उन सिग्नलों का इस्तेमाल करने पे इंटेलिजेंस ब्यूरो या फिर भारत के जो अन्य एजेंसीज है उनके द्वारा ऐसे सिग्नल को डिटेक्ट करके आतंकियों के खोज लगा पाना काफी मुश्किल होता है और पाकिस्तान इसी चीज का फायदा उठा रहा है। और दूसरी तरफ दोस्तों अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के बड़े शहरों में तक टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क और सिग्नल ठीक से नहीं पहुंचता है, लेकिन बॉर्डर के इतने नजदीक जहां पे की पॉपुलेशन कम है वहां पे टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क को मजबूत करने के पीछे का जो मकसद है वो साफ साफ ये है कि इसके सहारे आतंकियों को मदद करना। अब पूरे पाकिस्तान को अगर देखा जाए तो जगह जगह पे टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क, इंटरनेट और अन्य सुविधाओं का अभाव है। और दोस्तों इवन पाकिस्तान जैसे देश में जहां पे 5G तो क्या 4G तक अब तक नहीं आया है और पूरा पाकिस्तान 3G के ऊपर डिपेंडेंट है, वही देश बॉर्डर के नजदीक जहां पे पॉपुलेशन कम है वहां पे एक्टिविटीज को अगर इस तरीके से बढ़ा रहा है तो आसानी से पता चलता है कि इसके पीछे पाकिस्तान का मंसूबा क्या है। हालांकि दोस्तों ऐसे ही नेटवर्क के थ्रू पाकिस्तान के द्वारा भारत के अंदर भी कई तरीके के मिस इन्फॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा फैलाने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन लगातार भारत के तरफ से अपने प्रयास के अंतर्गत पाकिस्तान के ऐसे कामों को भी ध्वस्त किया जा रहा है। और दोस्तों मेरा मानना यह है कि बॉर्डर के नजदीक ऐसे टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क को जैम करने के लिए भारत के द्वारा जैमर का उपयोग करना चाहिए। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो प्रोपेगेंडा है ये कितना हद तक भारत के द्वारा ध्वस्त करना संभव हो पाएगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।